Hello friend, welcome to my channel K&C Creativity. Friend, आज देखिए बहुत ही सुंदर और इजी डिज़ाइन लेकर आई हूँ। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें नाइन के मल्टीपल फंदे चाहिए, टू फंदे एक्स्ट्रा चाहिए और सिक्स रो का डिज़ाइन है। तो चले स्टार्ट करते हुए कैसे बनते हैं देखते हुए। इसके लिए मैंने नाइनटीन का मल्टीपल और टू फंदे तो ट्वेंटी फंदे डाली हुई इसमें। तो चले right side first row first फंदे स्लिप कर लिया, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टा, वन टू, धागा पीछे, पांच फंदे सीधा, one two three four five, five फंदे सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टा, धागा पीछे। देखिए पहला वाला छोड़ के one two three four five six seven eight nine फंदे की डिज़ाइन है। यही फंदे हमें बार बार रिपीट करनी है। तो फिर दो फंदे उल्टा, तो बीच में हमारा चार फंदे उल्टा हो जाएगा। दो फंदे उल्टा, फिर धागा पीछे, फाइव फंदे सीधा, one two three four five, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टा, टू, और एज it इसको सीधा भी लेना है। अब सेकेंड रो रॉन्ग साइड, पहला स्लिप कर लिया, धागा फ्रंट साइड देखकर जो जिसे उसे ही करना है। दो सीधा, धागा अपनी तरफ, फाइव उल्टा, one two three four five उल्टा, धागा पीछे, चार सीधा, धागा अपनी तरफ, पांच उल्टा, फोर फाइव, धागा पीछे, दो सीधा, एज it इसको सीधा भी उल्टा भी लेना है। Third row right side, as it इसको ऐसे स्लिप कर लिया, पहला फंदे स्लिप कर लिया, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, धागा पीछे। देखिए आगे की तरफ से दोनों फंदे को, एक उल्टा फंदा और एक सीधा फंदा, ये दो फंदे को आगे की तरफ से लेकर एक फंदे करनी है। दोनों फंदे को एक कर लिया, एक फंदे सीधा, जाली डालनी है, फिर एक फंदे सीधा, जाली डालनी है, एक फंदे सीधा, और ये जो फंदे है इसको लास्ट वाला फंदे को इसे घुमा के पीछे से दोनों फंदे को एक सीधा और एक उल्टा लेकर बैक साइड से दोनों फंदे को एक फंदे करके सीधा बीन लेना है। देखिए एज it इसको छोड़ के देखिए one two three four five six seven eight और एक फंदे उल्टा नाइन फंदे, फिर बीच में दो फंदे उल्टा, आगे की तरफ से एक उल्टा और एक सीधा लेके वही रिपीट होंगे, सीधा बीन लिया और एक फंदे सीधा, जाली डालनी है, बीच का फंदे सीधा, फिर जाली डालनी है, वन सीधा, और इसको इसे इस फंदे को सीधा फंदे को इसे घुमा के बैक साइड से दोनों फंदे को लेकर एक फंदे करनी है सीधा बीन के, फिर एक उल्टा धागा पीछे करके एज it इसको सीधा बीन लेना है। अब फोर्थ रो पहला वाला स्लिप कर लिया, वन फंदे सीधा, धागा अपनी तरफ, one two three four five six seven, seven फंदे उल्टा, धागा पीछे, दो फंदे सीधा, धागा अपनी तरफ, फिर सेवन फंदे उल्टा, two three four five six और सेवन, धागा पीछे एक सीधा, अपनी तरफ धागा एक उल्टा। अब फिफ्थ रो राइट साइड एक स्लिप कर लिया पहला वाला, देखिए ये दोनों है ना उल्टा और ये सीधा, ये दोनों को दोनों फंदे को एक साथ करके सीधा बीन लिया, एक फंदे, फिर वन फंदे सीधा, टू फंदे सीधा, तो टोटल तीन फंदे सीधा, जाली डालनी है, बीच का फंदे सीधा, फिर जाली डालनी है, वन टू फंदे सीधा, और इस फंदे को लास्ट वाला फंदे को इसे घुमा के बैक साइड से दोनों फंदे के बीच में से सीधा बीन लेना है। देखिए फिर इन दोनों को देखिए वन उल्टा वन सीधा को आगे की तरफ से सिलाई लेके दोनों फंदे को एक करना है।
वन टू फंदे सीधा जाली डालनी है, बीच का फंदे भी सीधा जाली डालनी है। वन टू फंदे सीधा और इस फंदे को सीधा करके बैक साइड से सीधा भी लेना है, दोनों फंदे को एक करना है और लास्ट वाला सीधा कर लेना है। अब सिक्स्थ रो रॉन्ग साइड पूरी रो हमें उल्टा बिन के कंप्लीट करनी है। देखिए सिक्स रो उल्टा उल्टा बुन के कंप्लीट कर लिया और डिज़ाइन भी हमारा कंप्लीट हो गया। ऐसे ही वन टू सिक्स रो तक आप रिपीट करेंगे तो ऐसा सुंदर डिज़ाइन बनकर आपका तैयार हो जाएगा। लास्ट में मेरी वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। Thank you for watching.